हेलो दोस्तों, मैं होगा अपना स्पेशल बैच बहुत ही ज़्यादा स्पेशल तो भाई देखो, आज बेसिकली हम बात करेंगे जी बिल्कुल सोलो ट्रैप के ऊपर हम बात करेंगे कि आपको सोलो ट्रैप के अंदर एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है जो मैं आपको बताने वाला हूँ, जो बिल्कुल आपकी वॉल। आज हम बात करेंगे कि वॉल आपकी कैसी होनी चाहिए, ये जो हमारी वॉल होती है इसके ऊपर मैं बात करूंगा कि भाई देखो वॉल के अंदर रिसर्च क्या रहेगी एंड इसके हीरोज़ वगैरह क्या रहेंगे, और आपको मतलब फैमिलियर के ऊपर एक सेपरेट वीडियो मिलेगा जिसके लिए आपको कमेंट करना होगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। Then उसके बाद मैं एक वीडियो पूरा पर्सनली मतलब फैमिलियर के ऊपर बना दूंगा कि कौन सा फैमिलियर बेस्ट रहेगा आपके सोलो ट्रैप के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि वॉल के ऊपर हीरोज़ कौन से रहेंगे, कौन से हीरोज़ बेस्ट रहेंगे, क्यों रहेंगे, हर एक चीज़ का एक प्रॉपर रीज़न दूंगा। ऐसे नहीं कि सिर्फ हवा में बात करूंगा, बट देखो प्रॉपर रीज़न दूंगा हर चीज़ का। अब बात करते हैं सबसे पहला कि वॉल की रिसर्च क्या रहेगी। और कुछ भाइयों का एक क्वेश्चन रहता है कि भाई वॉल के जो हमारे ज्वेल्स होते हैं वो हम लगा सकते हैं, बिल्कुल नहीं लगाने। सोलो ट्रैप के अंदर वॉल ज्वेल्स का कोई मतलब नहीं बनता भाई। या तो आप वॉल का ट्रैप बना रहे हो जो कि आज की डेट में तो बेकार है, बट <clears throat> वैसे ठीक रहता है, बहुत पहले काम करता था, बट अब वॉल डिफेंस वाले मतलब बिल्कुल फेल हो गए हैं ट्रैप एक तरीके से। तो अब बात करते हैं कि क्या रहेगा उसके लिए। तो देखो सबसे पहली चीज़ रिसर्च पे बात कर लेते हैं। रिसर्च में देखो डिफेंस में कुछ नहीं करना, कुछ भी ओपन करने की ज़रूरत नहीं है, इवन एक भी चीज़ टच मत करना इसमें, और ना ही अपग्रेड, अपग्रेड मतलब अपग्रेड वगैरह में, अपग्रेड डिफेंस वगैरह में कुछ टच नहीं करना, इसको ऐसे सिमिलर पड़ा रहने दो, इसके अंदर कोई भी एक, एक रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं हीरोज़ के ऊपर। अब देखो सबसे पहली चीज़ हीरोज़ कौन कौन से आपको गोल्ड करने हैं, क्योंकि देखो हीरोज़ का जो मैटर होता है ना, मैं बताता हूँ। देखो एक तो माइट कंट्रोल ना आप हीरोज़ के थ्रू कर सकते हो। हर एक हीरो का मैं बताऊँ, अगर एक हीरो आप गोल्ड करते हो ना तो उसका माइट अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो डेढ़ से डेढ़ मिलियन के आसपास मिल जाता है। तो डेढ़ मिलियन का माइट आपको बचाने के लिए अगर आप सारे हीरोज़ गोल्ड कर लोगे ना, उसका कोई मतलब नहीं बनता भाई, सिर्फ माइट इकट्ठा हो जाएगा एक साथ और कोई वेस्ट ऑफ वेस्ट होगा एकदम। तो देखो मेरे ट्रैप में देख सकते हो सिर्फ पांच हीरो जो स्टार्टिंग में मिलते हैं वो भी ग्रे लेवल पे हैं, उसको एक भी अपग्रेड ही नहीं दिया मैंने, इवन रैंक वन से रैंक टू तक नहीं ले गया मैं उन सबको, सब ऐसे ही पड़े हुए हैं। ऊपर के हीरो सबको मैंने हायर तक नहीं किया है, बस अनलॉक हो गए हैं, बट हायर नहीं करना क्योंकि ये माइट एक्स्ट्रा जनरेट करेगा। और इसमें भी देखो रोज नाइट जैसे हो गई, ये जो पांच हीरोज है ना, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यही पांच हीरोज आपको करने हैं गोल्ड। ये देखो ये सबसे बेस्ट हीरोज हैं और एफ टू पी के लिए ना इससे बेस्ट हीरोज कोई नहीं है। और अब बात करते हैं इसमें भी कैसे माइट बचा सकते हैं। देखो रैंक सेवन पे ना आपके इसके जो सारे मतलब स्किल्स होते हैं, बैटल स्किल होते हैं, वो सारे खुल जाते हैं। तो सिर्फ रैंक सेवन तक जाना है, रैंक एट तक जाना ही नहीं है। और ये सारे पांच हीरोज ना आपके जो कोलोसम की रैंकिंग होगी उसमें भी बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। इवन जिसको डाउट है उसको भी दिखा देता हूँ। ये देखो मेरी कोलोसम रैंकिंग 500 के अप्रॉक्स चलती रहती है, जो कि मतलब एक अच्छी, जबकि मैं इसमें बहुत खेलता ही नहीं हूँ। कोलोसम ये मान के चलो मेरी हमेशा देख रहे हो पाँच के पाँच एंट्रीज पड़ी रहती है, कुछ ना खेलने के बावजूद भी मेरी एंट्री मतलब ठीक ठाक मिल जाते हैं जेम्स, तो इसीलिए ये पांच हीरोज बेस्ट हैं। रैंक सेवन तक रीज़न मैंने आपको बता दिया है कि भाई आपका माइट कंट्रोल करना है हमें, तो इसीलिए। आप बात करते हैं बैटल स्किल क्या है।
रोज नाइट से आपको मिलेगा army attack 20 percent H P boost मिलेगा कैव का 50 परसेंट। तो ये एक तरीके से ना बेस्ट हीरो इसीलिए कहलाता है क्योंकि इसके अंदर आर्मी अटैक बूस्ट है। देखो, अगर आपके पास और हीरोज या आप परचेज कर सकते हो या अनलॉक कर सकते हो जिनमें आर्मी अटैक बूस्ट मिल रहा है तो वो सबसे बेस्ट रहेंगे। बट रेदर देन कि अगर आपके पास नहीं है, इतना बजट नहीं है, ना इतने पैसे हैं कि आप खोल सकें तो ये एफ़ टू पी के लिए बता रहा हूँ, सबसे बेस्ट पाँच हीरोज़ है जो कि मैं यूज़ कर रहा हूँ। और अगर आपके डिफेंस में इन पाँच हीरोज़ के साथ अगर आपको प्रॉपर ट्रैप बनाने के बाद कोई बंद कर दे तो ये मान के चलिए वो बंदा ना करीब करीब नहीं तो 1200-1300 परसेंट वाला होगा, तब जा कर के कहीं वो कुछ कर पाएगा आपका। नहीं तो भाई मैं बता रहा हूँ मतलब छोटे मोटे प्लेयर्स को ना आप ऐसे मतलब ये मान के चलो एक बिलियन तक के प्लेयर को आप गिनो ही मत। उनको लीग में ही मत गिनो। और जो छोटे मोटे मतलब मिथिक चैंपियन आते हैं ना, जो मतलब नॉर्मल मिथिक गियर वाले होते हैं, जिनका फुल मिथिक सेट होता है, वो भी आप गिनो मत। उनको तो मतलब मैं ना के बराबर काउंट करके चलता हूँ, इवन वो टेम्पर्ड वाले भी हों तो भी। सिर्फ़ उनको काउंट करना है जो मिथिक चैंपियन पीसीस के साथ आएँगे। वही आपके दुश्मन होंगे, उसके अलावा सारे दोस्ती मान के चलो, क्योंकि वो कुछ कर ही नहीं सकते इस ट्रैप का। अब बात करते हैं रोज नाइट, मैंने जैसा आपको बताया। और अगला रहेगा डेमन स्लेयर इसका रीजन मैं बता देता हूँ। इसको देखो अपग्रेड करने का रीजन तुम पता है क्या? देखो, इसकी जगह ना हम ओथ कीपर को भी रख सकते थे बट ओथ कीपर इसलिए नहीं रखा मैंने, क्योंकि देखो स्टैट सेम है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। बट ये क्या है ना, ये हमारा कोलोसम में अच्छा परफॉर्म करता है ओथ कीपर के कंपैरिजन में। तो इसीलिए यहाँ पर हमें इन्फेंट्री अटैक मिलता है थर्टी परसेंट एच बूस्ट मिल जाता है इन्फेंट्री का तीस पर पचास परसेंट। तो ये एक बेस्ट हीरो रहेगा इन्फेंट्री के रिगार्डिंग और तीसरी चीज़, अब मैं बात करता हूँ बॉम्बिंग गॉब्लिन बॉम्बिंग गॉब्लिन को रखने का यही रीज़न है कि इसमें आर्मी अटैक मिलता है ट्वेंटी परसेंट। जैसे कि मैंने बताया, देखो army attack is the best one. Army attack जहाँ मिल जाए, आर्मी मैक्स एचपी मिल जाए, सबसे पहली प्रायोरिटी। इसके ऊपर भी ना एक पूरी प्रॉपर वीडियो बना दूँगा। आप लोगों को बहुत डाउट रहता है कि भाई आर्मी अटैक अच्छा, आर्मी मैक्स एचपी अच्छी है, या फिर अटैक अच्छा है, इन्फेंट्री इन्फेंट्री डिफेंस अच्छा है। तो इन सब के ऊपर अगर आपको वीडियो चाहिए ना, आप कमेंट करिएगा, मैं प्रॉपर आपको एक वीडियो दूँगा जिसके अंदर आपको पूरा क्लियर कट समझ आ जाएगा। तो अब बात करते हैं, देखो हीरोज में बॉम्बिंग गॉब्लिन बता दिया, चाइल्ड ऑफ़ लाइट आपको क्यों करना है, क्योंकि कैफ मिलता है थर्टी परसेंट, बूस्ट मिलता है यहाँ से फिफ्टी परसेंट का सेम कैफ का। और स्नो क्वीन को भी यही रीज़न है हमारा अपग्रेड करने का कि यहाँ पर हमें रेंज का मिल जाता है सिस्टम। तो ये चीज़ें देखो, ये पांच हीरोज़ ना इसीलिए मैंने आपको कहा, और बाकी हीरोज़ को ना कोई ज़रूरत नहीं भाई, एक हीरो को टच मत करना, ना इवन उसको रैंक वन से रैंक टू तक भी ले जाना, क्योंकि ये जनरेट करेगा एक्स्ट्रा माइट, जो कि एक सोलो ट्रैप के लिए एक तरीके से ना वो मतलब कह लो जहर होता है, माइट एक जहर है सोलो ट्रैप के लिए। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये पांच हीरोज बेस्ट हैं। देख सकते हो मेरे पूरे ट्रैप के अंदर सिर्फ पांच हीरोज गोल्ड हैं और उसके अलावा कोई भी सारे के सारे ग्रे पड़े हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं भाई, आराम से देखो कोलोसम में भी अच्छी खासी रैंकिंग आ जाती है। ज्वेल्स देख लो, 72 जेम्स मिलते हैं मुझे पर आवर, मतलब पर तीन आवर के गैप पे। तो देख सकते हो ये कोई बुरे नहीं होते। इवन मैं बता रहा हूँ जो बंदे मतलब अच्छा खासा P to P solo trap रखते हैं ना, मेरी रैंकिंग मैं बताता हूँ, अगर मैं अच्छे से खेलूँ कोलोसम को तो 300 के आसपास रहती है। 300 रैंकिंग भाई बहुत अच्छी होती है अगर कोलोसम में देखी जाए एफ टू पी के अकॉर्डिंग। बाकी ये सबसे बेस्ट ट्रैप के लिए ना ये बेस्ट रैंकिंग है।
अब बात करते हैं वॉल्ट दिखा देता हूँ एक बार अपनी। देखो वॉल के अंदर मेरे देख सकते हो मैंने सिर्फ दो बैटल स्लॉट ओपन किए हैं जो कि हमारे मतलब फैमिलियर के लिए, और बाकी के आप देख सकते हो कि आपको यूज़ क्या करना है। और एक बात और रहती है कईयों के मन में कि भाई मैं मतलब जो अपना लीडर है वो कौन सा रखूं। भाई देखो लीडर से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। लीडर आप वैसे मोस्टली देखो रोज नाइट रखते हैं, बट लोग मोस्टली कई बार क्या होता है बॉम्बिंग गॉब्लिन, आपको जो लीडर होगा ना वो सिर्फ इन पांचों में ही स्वैप करना है, इसके अलावा किसी और में स्वैप मत कर देना, नहीं तो वो वॉल से हट जाएगा बंदा और वो आपको एक बहुत ही तगड़ा डैमेज देगा। तो इसीलिए आपको हीरो सिर्फ इनमें से ही रखने हैं जो आपकी वॉल के मतलब मेन लीड होंगे। तो इसीलिए यही चीज़ रहेगी। पांच हीरोज़ मैंने आपको बता दिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो भाई वो कमेंट ज़रूर करिएगा। इसी तरीके की वीडियोस के लिए आप कमेंट करिएगा कि आपको किस टॉपिक पे जानना है, क्या जानना है, मैं आपको डिटेल में एकदम क्लियर करूंगा। जैसे कि हीरोज़ के बारे में मैंने बताया, सिर्फ पांच हीरोज़ बेस्ट हैं। इवन मैं बता रहा हूँ ये जो पांच हीरोज़ है ना, रैली ट्रैप के अंदर भी आपके बेस्ट आएंगे। बट रैली ट्रैप में देखो एक चीज़ होती है जो आपको मैं बता दूंगा, अगर आपको जाननी हो तो कमेंट करिएगा, मैं बता दूंगा। रैली ट्रैप में ना बस थोड़ा सा डिफरेंस आता है हीरोज़ के केसेस में, बाकी तो ऑलमोस्ट सब कुछ सेम रहता है। तो चलिए, thank you so much, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।